नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त नेहा शर्मा। स्वागत है आपका Kundli Tv के शो पंडित जी कहन में, जिसमें हम आपको वास्तु, एस्ट्रो और न्यूमरोलॉजी से जुड़ी बेहद रोचक जानकारी देते हैं। तो चलिए सबसे पहले स्वागत करते हैं आचार्य कमल नंदलाल जी का। नमस्कार पंडित जी।
नमस्कार नेहा जी और दर्शकों, आपको भी बहुत बहुत नमस्कार।
फ्रेंड्स, शनि अमावस्या का पर्व बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके पीछे क्या मान्यता है, आज संपूर्ण जानकारी हम पंडित जी से लेते हैं। तो पंडित जी, शनि अमावस्या इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है, इसका इतना महत्व क्यों है?
देखिए, हमारे धार्मिक शास्त्रों में नेहा, आप ही के माध्यम से दर्शकों को बताना चाहूंगा कि सबसे क्रूर चेष्टक ग्रह शनि को कहा गया, और क्योंकि शनि की जो पैदाइश है वो अमावस्या की है, इसीलिए अमावस्या जन्म तिथि कहलाती है शनिदेव की।
जी।
तो ये जो अमावस्या है आज, वैशाख की अमावस्या, ये शनिवार के दिन है, इसी कारण इसका नाम शनि अमावस्या है। और जैसा कि आपने पूछा नेहा जी, और दर्शकों के लिए भी रोचकता बढ़ा दी है कि शनि अमावस्या बेसिकली ना ही सिर्फ इसका शनि का लेना देना है, ये खास दिन है संध्या के समय पीपल के तले शनि की, शिव की, भगवान विष्णु की और पितरों की पूजा का। और शनि अमावस्या की जो शाम होती है, इवनिंग आवर जो है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। पूरे दिन आप भले ही कुछ ना करें, लेकिन शाम का जो मुहूर्त होता है, क्योंकि शनि जो है उनको छाया मार्तंड कहा गया है, छाया पुत्र कहा गया है, इसलिए जो छाया पड़ती है शाम के समय पे वो बहुत इंपॉर्टेंट है।
जी।
इस समय पे विशेष दिन है, संध्या के समय पीपल पर इस दिन दीपक जलाया जाता है और शनि के उपाय किए जाते हैं, सात ब सात के अंदर पितृदोष के उपाय किए जाते हैं।
जी।
इसके साथ साथ ये स्पेशल मौका है शिव पूजन के लिए, विष्णु पूजन के लिए, हनुमान पूजन के लिए।
तो पंडित जी, शनिदेव को काले वस्त्र अति प्रिय हैं, इसके पीछे का रीजन क्या है कि उनको काला रंग ही क्यों ज्यादा प्रिय है?
बिल्कुल। देखिए, पौराणिक संदर्भ में अगर अपन देखें तो शनि छाया के पुत्र हैं, ठीक है ना, सूर्य और छाया के।
जी।
और सूर्य के ताप को झेल नहीं पा रही थी सूर्य की पहली पत्नी, इसी कारण से उन्होंने छाया से अपने आप को रिप्लेस किया, जिनसे शनि की पैदाइश हुई। और छाया के कारण ही शनिदेव श्याम वर्ण के पैदा हुए।
जी।
श्याम वर्ण यानी कि कृष्ण वर्ण, यानी कि ब्लैक, इसलिए शनि को काला बहुत पसंद है। अब काले के बारे में अगर अपन एस्ट्रोलॉजिकली भी देखें तो सूर्य तो एक शक्ति पुंज है जो वाइट रिसोर्स है, लेकिन उसके अलावा क्या, जैसे विष्णु एक शक्ति पुंज है, उसके अलावा जो भी कुछ शेष है वो शेषनाग है।
जी। जी। जी।
शेषनाग जो शब्द है उसका मूलतः मतलब है अंधेरा उजाले से भी पहले है, तो इसलिए उनको क्रूर चेष्टक और श्याम वर्ण कृष्ण वर्ण कहा गया है, इसलिए उनका वर्ण काला है।
जी। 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 तो पंडित जी इसी प्रकार से उनको जो चढ़ाया जाता है, जैसे तिल और तेल और काले रंग की माँ की दाल, यही चढ़ाई जाती है।
हाँ, हम्म, और उड़द की दाल।
अब उड़द की दाल जी।
जी,
तो पंडित जी ये कुछ लोग मानते हैं कि उनके सर से लेके नीचे तक उनको चढ़ाना चाहिए, कुछ कहते हैं कि घुटनों पर चढ़ाना चाहिए, तो सही तरीका कौन सा है?
ये ये निर्भर करता है कि कुंडली में शनि की पोजीशन गोचर में और लग्न में क्या रह रही है।
जी।
ठीक है, तो देखिए बारहवें भाव में मैं आपको साढ़े सती का एक लॉजिक समझाता हूँ।
जी।
बारहवें भाव में जब शनि होता है उसके बाद में पहले भाव में आता है और दूसरे भाव में आता है। ढाई साल एक ही राशि में शनि विराजमान रहते हैं। इसी साढ़े सात साल के पीरियड को बारहवां भाव, पहला भाव, दूसरा भाव, उसको साढ़े सती कहते हैं।
जी।
उसके बाद जब शनि हृदय और पेट पे आते हैं, उनको उस उस स्थिति को जो हम कहते हैं वो कहते हैं लघु कल्याणी। जब शनि चौथे भाव में जो है वो अपना मोशन कर रहे होते हैं।
जी।
इसके बाद जो पैरों में शनि आते हैं, जिसमें सबसे ज्यादा एक्सीडेंट्स की नौबत आती है, वो आते हैं जब शनि आठवें घर में आते हैं।
जी।
तो चौथा भाव, आठवां भाव शनि की अढ़ैया कही गई है। जो एक तो अढ़ैया आती है पेट पे, एक अढ़ैया आती है आठवें भाव पे। आठवें भाव पे जब अढ़ैया आती है तो एक्सीडेंट्स होने के बहुत चांसेस रहते हैं। चौथे भाव में जब अढ़ैया आती है तो पेट पर शनि प्रहार करते हैं। पेट पर प्रहार मतलब आपके करियर में, आपके प्रोफेशन में प्रॉब्लम्स लेके आते हैं।
जी।
तो इसलिए सर से लेकर पांव तक शनि का हर अंग का एक अपना फंक्शन है, क्योंकि ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो काल पुरुष सिद्धांत के अनुसार है।
जी। जी। अब उनको लोहा भी चढ़ाया जाता है, तो इसके पीछे क्या रीजन है?
बिल्कुल लोहा चढ़ा है। देखिए लोहा जो मेटल है वो शनि को रिप्रेजेंट करता है। जिस प्रकार से तांबा सूर्य और मंगल का मेटल है, उसी प्रकार से लोहा जो है वो शनि का मेटल है।
जी। जी। जी।
तेल जितने भी हैं वो सारे के सारे शनि को रिप्रेजेंट करते हैं, इसलिए तेल उन्हें पसंद भी है और तेल पर वो रूल भी करते हैं। उसके पीछे एक पौराणिक कहानी है। जब उनका युद्ध हुआ हनुमान जी के साथ में, तब वो बहुत ज़्यादा घायल हुए, तब उन्हें सरसों का तेल लगाया हनुमान जी ने।
जी।
इसी कारण से उन्हें तेल अत्यधिक प्रिय है।
जी। पंडित जी इन शॉर्ट में मैं आपको पूछना चाहूंगी कि साढ़े सती और ढैया, इन दोनों में क्या फर्क या अंतर है?
देखिए ढाई ढाई साल के तीन ढैया मिलकर साढ़े सती बनते हैं, ढाई इंटू थ्री।
जी।
तो वो जो ढाई ढाई साल के तीन पीरियड है उनको साढ़े सती कहा गया। और अढ़ैया ढाई साल का एक पीरियड है जब शनि या तो चौथे भाव में या सातवें भाव, आठवें भाव में रहते हैं, उसे हम अढ़ैया कहते हैं।
जी। तो पंडित जी इस दिन शनि दोषों से भी निवारण पाया जा सकता है?
जी, ये खास दिन है शनि दोष और पितृदोष से छुटकारा पाने के लिए।
जी।
देखिए शनि जो है वो कर्म के स्वामी हैं, तो सबसे ज़्यादा प्रभावित अगर शनि की दशा में, महादशा में, उनके प्रत्यांतर में, साढ़े सती में, अढ़ैये में अगर कोई चीज़ होती है तो व्यक्ति के कर्म होते हैं। अगर व्यक्ति के कर्म अच्छे होते हैं तो वो अच्छा कमाता भी है, अपने परिवार का लालन पोषण भी करता है। जिसके कर्म खराब हो जाते हैं तो आप ये देख लीजिए वो इतना लेजी हो जाता है, उसके जीवन से चार्म निकल जाता है, वो बाल कटवाना छोड़ देता है, शेव करवाना छोड़ देता है, उसके नाखून बढ़ जाते हैं, गंदा रहता है।
जी।
और शनि जिसका बिगड़ जाता है उसके साथ में एक ऐसी स्थिति है कि अगर उसे आप टाइम से बिल भराने के लिए, जमा करने के लिए लेंगे कि आज आखिरी डेट है, बिल जमा करा दीजिएगा, वो बिल जमा नहीं करा पाएगा, क्योंकि व्यक्ति के जीवन से ऊर्जा नाम की जो चीज़ होती है वो निकल जाती है।
जी। जी।
तो ये खास दिन है पितृदोष से भी मुक्ति पाने का। पितृदोष के बारे में मैं आपको बताना चाहूँगा नेहा, और सभी दर्शकों को बताना चाहूँगा कि पितृदोष एक ऐसी कंडीशन है कि कुंडली के अंदर जब हमारा दसवें भाव का स्वामी या शनि जब पीड़ित हो जाता है राहु से, तो पितृदोष की स्थिति बनती है।
जी।
जब कभी भी शनि सूर्य की युति हो या शनि राहु की युति हो, सूर्य राहु की युति हो, सूर्य केतु की युति हो, तो पितृदोष निर्मित होता है। अलग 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 तरीके के बारह पितृदोष कहे गए हैं, लेकिन हम इतना डीप में नहीं जाएंगे। ये खास दिन है पितृदोष से और शनि दोष से मुक्ति पाने के लिए।
पंडित जी, अभी आपने इन्फॉर्मेशन दी शनि दोष और पितृदोष से, इनके लिए हमें कोई निवारण बता दीजिए, कोई उपाय।
जी देखिए, ये खास दिन है नेहा, और सभी दर्शकों को बताना चाहूंगा इस दिन का पूरा लाभ उठाएं। और शाम का समय इसमें बहुत खास है, और इतना ज़रूर है, आपको बहुत छोटे छोटे से टिप्स बताऊंगा जिससे आप बहुत लाभान्वित हो सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसा पेड़ मिल जाता है पीपल का जिसके नीचे काले रंग का शिवलिंग हो, तो ये समझ लीजिए ईश्वर स्वयं आपको आज के दिन मिल गए। शाम का प्रदोष से पहले का जो गोधूली मुहूर्त होता है उसे उसका चुनाव कीजिए। पितरों का नाम लेते हुए ओम पितरेश्वराय नमः, पानी में आप पत्ते मिलाइए शमी के और काले शिवलिंग पर चढ़ा दीजिए, पितृदोष से मुक्ति मिलती है। अगर आप शनिदोष से मुक्ति पाना चाहते हैं तो पीपल के नीचे काला शिवलिंग अगर आपको मिल जाए तो उस पर आज के दिन तेल से अभिषेक कीजिए शाम के समय, और पीपल के पेड़ के नीचे शाम के समय प्रदोष काल से पहले, यानी कि सूर्यास्त से पहले का जो पीरियड है पैंतालीस मिनट, बहुत खास, उस समय पे पीपल के नीचे आप तिल के तेल का या सरसों के तेल का दीपक जला के वहां पर शनि का जाप करें और काले शिवलिंग का अभिषेक करें तेल से, शनि के मंत्र पढ़ते हुए, क्योंकि शनि के स्वामी भी वही हैं, शनि के गुरु भी वही हैं। ये एक ऐसा खास उपाय है जिससे आपको पितृदोष से भी और शनि के दोषों से भी मुक्ति मिलती है।
बहुत बहुत धन्यवाद पंडित जी इस अहम जानकारी के लिए।
आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद नेहा जी, और दर्शकों आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
हम उम्मीद करते हैं हमारे सभी दर्शकों को बहुत कुछ जानने के लिए मिला होगा। तो फ्रेंड्स, इसी तरह के और भी इंटरेस्टिंग टॉपिक हम रोज़ आपके लिए लेकर आएंगे, पंडित जी से सवाल जवाब करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार। लेकिन जाने से पहले हमारा YouTube channel Kundli TV, Facebook page Kundli TV like और शेयर करना ना भूलें।